हेलो दोस्तों, MK Alert के ओफिशल यूटूब चैनल में आप सभी का फीड से स्वागत है वीपरो की तरफ से विल्प की वेकंसी निकल के आच चुकी है एंड 2021 की एक और वेकंसी के अपडेट के साथ आपके लिए हाजिर हो चुका हूँ तो यहाँ पे आपको मैं फुल नोटिफिकेशन खोल के दिखाऊंगा मेल फीमेल कैंडिकेट दोनों ही अपलाई कर सकेंगे इस जोब पोश्ट के लिए अगर आप फ्रेशर्स हो तो भी आपके लिए अच्छा मौका होने वाला है क्योंकि यहाँ पे फ्रेशर्स भी अपलाई कर सकेंगे औल इंडिया फॉरम होने वाला है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी जहां से अब डारेक्ली अपलाई कर सकेंगे बाकी मैं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पढ़के बता देता हूँ तो यह राइन का ओफिशल अपसाइट जहां पर आप देख सकेंगे कैरियर्विवप्रो डॉट कॉम यहाँ पर आप कैरियर्स के अंदर यहाँ पर देख सकेंगे यहाँ पर क्या क्या होने वाली यहाँ पर एजुकेशन वाइज अगर देखे जाए तो दसवी पास आप होने चाहिए बारवी पास होने चाहिए और ग्रेजुएशन में 60% मतलब 6.0 CGPA आपकी होनी चाहिए या उससे भी ज्यादा हो सकती है तो आप अप्लाई कर सकेंगे Year of Passing की बात करते हैं तो 2021 में अगर आप Year of Passing होए थे तो आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर qualification कौन कौन सी मांगी कई यह bachelor degree computer application के साथ BCA के साथ यहाँ पर B.S.C. अगर आपने कर रहे की थी computer science या इस पर IT से या पर mathematics या इस्टाटिक से या electronics और physics से तो आप अप्लाई कर सकेंगे Other criteria यहाँ पर क्या-क्या मांगी गई है जैसे कि आप देख सकते है mandatory आपके होनी चाहिए core mathematics in subject of graduation में होनी चाहिए and business mathematics अगर आप में थी तो आप apply कर सकते है minimum maximum 3 साल का education gap नहीं होना चाहिए ठीक है यहाँ पर and यहाँ पर अगर है तो आप यहाँ से देख सकेंगे notification में no gap is allowed in graduation अगर आपने graduation में gap लिया था तो आपका allow नहीं किया जाएगा graduation should be completed within 3 साल तीन साल के अंदर आपके graduation complete ही होनी चाहिए ऐसा नहीं कि आपने चार सल तक graduation तीन साल वाली graduation चार सल तक खीजी थी तो यहाँ पर education यहाँ पर अगर आप देख सकते है अगर आपको अप्लाई करने वाले वीपरो के लिए तो यहाँ पर तीन साल का यहाँ पर वीपरो के लास्ट तीन साल में यहाँ पर not eligible होने चाहिए और यहाँ पर अगर हम लोग डीटेल की बात करते हैं सैलरी की वाइस तो यहाँ पर फर्स्ट यर में आपकी सैलरी होगी जो की होगी पंदरह हजार से ले करके एंड जो second year में आपकी जो सैलरी होगी वो होगी 17,000 की तीन तीसरे साल में आपको 19,000 की चौते साल में आपको 23 सैलरी देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर आप देख पाएंगे अगर आप भी अपलाई करना चाहते तो यहाँ पर आपको सर्विस एग्रिमेंट करना होगा जिसमें आपको देखना होगा कि 60 मंत का आपका सर्विस एग्रिमेंट होने वाला है तो आप उसी साप सोच के चले कि आपको 60 महीने इसी जॉप में करना पड़ेगा आपको time और यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं सेलेक्शन पॉसिजर की बात करते हैं तो online assessment test होगा जो 80 मिनट का होगा aptitude, verbal, analytics, quantitative यहाँ पर 20-20 marks के 20 questions होने वाले written communication test 20 marks का होगा और इन सब के basis में आपका online assessment आप नीचे apply now के section में क्लिक करके apply कर सकते हैं direct इनकी offline, online forum के लिए तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो पसंद आए हो अगर पसंद आए तो like जरू कीजेगा अगर आपको इस जॉप के लिए apply करना है तो simply google में search करिए www.navalet.in जैसे आप इसको search करेंगे आप मेरी official website में आप आएंगे जहां से आप search करके इस job post के लिए apply कर सकेंगे बाकि अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो like जरू कीजेगा चैनल में नए हो अगर आप भी चाहते कि आप चैनल को भी subscribe करना ना भूलिएगा तो मिलते हम अगली वेकेंसी के साथ तब तक के लिए goodbye and take care